यानि आपकी application run हो रही हो, उसी वक्त ये error आजाए तो आप इसके क्या solution हो सकता है इसका, तो ये दूसरा एक aspect है इस error का, तो चलिए वो देखते हैं, ये हमारा project है, देखिए, ये हमारा solution explorer है, अब इस project को मैं run कराता हूँ, ये देखिए हमारा homepage भी run नहीं हुआ और हमारे साम आपने वही error आगई, resource cannot be found, अब हम इसके लिए क्या करें, वो solution आपको मैं बता देता हूँ, debugging बंद कर दी हमने, सबसे पहले हमें क्या करना है, हम यहाँ अपने project पर जाएंगे, और project पर जाके हमें right click करना है, नीचे आजाए यहाँ, property pages, property pages में देखिए, start options है, बिल्ड है सबके यहाँ options है, properties है, आप यहाँ पर आजाएए, आपके start options, और इसमें start URL पर आजाएए, ठीक है, और start URL में आप वो URL डाल दीजिए, जिस URL से पेज रन नहीं हुआ था, starting वाला जो हमारा local host हो, या आप जिस server पर रन करवा रहे हैं, वो server का address हो, तो वो आप यहाँ पर URL डाल सकते हैं, बस आपको क्या करना है, start URL में, अपना जो URL जो था हमारा, जो पेज शो नहीं हो रहा था, local host, यह ले लिजी बस, इतना, local host और जो आपका port number हो, इसको copy कर लिजिए, यहाँ से, और वो यहाँ paste कर दीजिए, इसको apply कर दीजिए, ok कर दीजिए, उसके बाद आ जैसे माल लिजिए, यह है हमारा index page, index.aspx, यह आपका startup page है, इस पर right click करिए, और इसको set as startup page कर दीजिए, इसके कारण भी कई बारे problem हो सकती है, ठीक है, और फिर उसके बाद आप इसको run कराएं, project को, यह देखिए, that's it, यह हमारा page run हो गया, कोई issue नहीं है, तो यह दो तरीके मैंने आपको बताया है, कि यह local host आपका जो यह है, इतना एक copy कर दीजिए आप, अपने properties में, और दूसरी चीज़ आपका अपना startup page set कर दीजिए, तो आपकी error solve हो जाएगी, तो friends कैसा लगा हमारा video, please comment box में जरूर बताएं, और subscribe करना बिलकुल न भूले शेयर करें, social media पर अपने friends में tag करें, like करें, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, see you next video, bye bye